So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे एचएएल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक हमें 4401 रुपीज़ के लेवल पे क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। रिटर्न की अगर बात की जाए तो नेगेटिव रिटर्न्स जो है स्टॉक में आज देखने को मिला है। कल जो रिटेस्ट की बात हमने की थी वो चीज़ हमें देखने को मिली। स्टॉक ने रिटेस्ट किया अपने प्रीवियस लेवल्स को और स्टॉक में एक डाउन ट्रेंड आना स्टार्ट हुआ और मॉर्निंग से ही स्टॉक जो है कंटिन्यू गिर रहा था। वही अगर आप देखोगे 9:15 से 11:40 तक स्टॉक 73.95 रुपीज़ के अराउंड तक के फॉल बताता हुआ नजर आया। फिर उसके बाद 37 रुपीज़ तक की ग्रोथ इसने बताई। 36.95 रुपीज़ तक की गिरावट जो है स्टॉक में हमें देखने को मिलती है। और लास्ट फाइव डेज से स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स भी दिए, प्लस स्टॉक गिरा भी, तो कुछ अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को अभी हमें मिले हैं। तो हम लेवल्स को ही डिस्कस करने वाले हैं पूरे वीडियो में। यहाँ पर हम B L, B D L और BEML को भी चेकआउट करेंगे। तो यहाँ पर एच एल के लेवल्स को हम चेकआउट कर लेते हैं। तो कल जो चीज़ें हमने डिस्कस की बिल्कुल वो चीज़ें यहाँ पर होती हुई नजर आई। एक चीज़ मैंने कल कही थी कि हो सकता है स्टॉक में रिटेस्ट करने के लिए, रिटेस्ट के बाद एक गिरावट आए, क्योंकि ये चीज़ें हम पहले भी यहाँ पर देख चुके हैं कि स्टॉक में इस पर्टिकुलर रेंज से हमने एक ब्रेकडाउन देखा था। बिल्कुल यहाँ से अगर देखें एक ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला और आफ्टर ब्रेकडाउन जो है स्टॉक में काफ़ी बड़े फॉल देखने को मिले, काफ़ी बड़ी गिरावट जो है आप यहाँ पर देख सकते हो। और इस गिरावट के साथ स्टॉक जो है कंटिन्यू गिरता गया, काफ़ी बड़े फॉल जो है देखने को मिले। उसके बाद स्टॉक में अगर देखें एक डबल बॉटम बना, ब्रेकआउट के बाद अच्छे रिटर्न्स रहे। बड़ी चीज़ें हमने पहले भी क्लियर की थी कि स्टॉक ऊपर जा रहा है और वही अगर देखिए ब्रेकडाउन मिला है तो रिटेस्ट करके डाउन साइड की ओर आएगा भी। बट यहाँ पर हमने पॉजिटिव रहने के लिए आपको तभी कहा था जब ये चार हज़ार पाँच सौ के अबोव सस्टेन करें तभी आप इसमें एज ए लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से पॉजिटिव रह सकते हो। बट बाकी जब तक ये स्टॉक 4500 के लेवल के नीचे ट्रेड कर रहा है तब तक आप नेगेटिव ही इसमें रहो। हालांकि कुछ ब्रेक ब्रेकआउट्स भी हमने देखे थे। यहाँ पर अगर देखें ब्रेकआउट हमें मिला, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया और अभी डाउन साइड की ओर आने की कोशिश कर रहा है।
तो बिल्कुल यहाँ पर गिरावट है। तो डाउन साइड की और जो लेवल्स है, किन लेवल्स के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए कि कौन से लेवल्स डाउन साइड की ओर ब्रेक हो गए तब इस स्टॉक में गिरावट रहेगी। तो डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर आप ध्यान दो 360 370 के अराउंड तक का ये लेवल है। इसके इसके ऊपर ही इसने ब्रेकआउट भी दिया था। अगर ये ब्रेकडाउन देता है तो स्टॉक में गिरावट अगेन कंटिन्यू हो सकती है। 4240 का जो लेवल है ए और 4160 का लेवल, ये लेवल अगर ब्रेक हुए तो स्टॉक में गिरावट और बड़ी रहेगी। तो इसके ऊपर ध्यान दो, क्योंकि ये पॉइंट्स जो है, ऐसे जो लेवल्स है, सपोर्ट रेजिस्टेंस की जो बातें हैं, हम पहले भी कर चुके हैं और एग्जैक्टली उन लेवल्स ने काफ़ी अच्छा काम भी किया। स्टॉक में बिल्कुल राइजिंग वेज टाइप चैनल का ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में कंटिन्यू गिरावट रही और ये सारे के सारे जो पॉइंट्स हमने यहाँ पर बनाए हुए हैं, ये सारे के सारे एक आईएमपी पॉइंट्स हैं और इनका ब्रेकडाउन जो है स्टॉक में देखने को हमें मिल भी रहा है। वही बात की जाए तो डे वन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में क्या नज़र आता है, तो डे वन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में अगर आप देखोगे तो डाउन साइड की ओर से काफ़ी हद तक एक आईएमपी सपोर्ट है। यहाँ पर एक आईएमपी सपोर्ट था, सॉरी, और उस सपोर्ट को इसने ब्रेक कर दिया। बिल्कुल एचएल में यहाँ पर ब्रेकडाउन आया और ब्रेकडाउन के बाद ए स्टॉक में जो बड़ी गिरावट है, यानी जो बड़े फॉल्स है, वो कब हमें देखने को मिलेंगे, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि चार हज़ार चार, चार हज़ार का जो लेवल है उस लेवल से गिरा हमें बढ़त देखने को मिली थी और उसी लेवल पर स्टॉक ने सस्टेन भी किया था। और वही अगर चार हज़ार का लेवल अगर ब्रेक हो जाता है, ब्रेकडाउन अगर आ जाता है, तो स्टॉक में बड़ी गिरावट आप देख सकते हो, बड़े फॉल जो है स्टॉक में आ सकता है। इन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान दो। बट अभी हम यहाँ पर कुछ नए लेवल्स बनाते हैं। तो डाउन साइड की ओर से एक का सपोर्ट है, बिल्कुल हम सब ने ये चीज़ देखी है। डाउन साइड की ओर से एक का सपोर्ट था जिसका हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला। इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन से एक गिरावट नजर आई। तो यहाँ पर अभी की अगर हम बात करें तो अभी भी हम कह सकते हैं कि एक सपोर्ट ऑलरेडी है, ठीक है, एक सपोर्ट हमें ऑलरेडी इसमें देखने को मिलता है। बट अगर ब्रेकडाउन हुआ, जैसे मैंने कहा 4000 का लेवल ब्रेक नहीं होना चाहिए, तो इसके ऊपर ध्यान दो, तो ये सपोर्ट भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। और वही अगर देखें, बात करें इस लेवल्स की, तो यहाँ पर भी आपको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिलता है। बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी कि इसका अगर ब्रेकडाउन हुआ 4000 के लेवल का, तो स्टॉक में एक बड़े नेगेटिव रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे और अपसाइड से ये वाला लेवल आपको ध्यान रखना है। तो बिल्कुल एच एल में ए जो पॉइंट्स है आपको ध्यान रखने हैं। बिल्कुल 4500 का ब्रेकआउट अपसाइड की ओर मिलना चाहिए, तब एक बड़ी ग्रोथ आएगी। बट अगर 4000 का डाउन साइड की ओर ब्रेकडाउन आ गया तो बड़े फॉल आ सकता है। तो इन पॉइंट्स को नोट डाउन करके आप रख लो। बात करेंगे नेक्स्ट स्टॉक की, बी एल की अब बात करने वाले हैं। कंटिन्यूसली स्टॉक बढ़ रहा है, काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ें स्टॉक में आई है। कनाडा का, कनाडा के साथ, कनाडा का जो रिलायंस रेट है उनके साथ इन्होंने डील की।
स्पेस सेक्टर में बिल्कुल ही इंटर कर चुका है, जिस वजह से स्टॉक में कंटिन्यूसली ग्रोथ रही है। पिछले पाँच दिनों में स्टॉक में गिरावट रही थी और यहाँ पर 19 तारीख से अब तक की बात करें स्टॉक कुछ ही दिनों में चौबीस रुपये सत्तर पैसे के अराउंड तक के रिटर्न्स दे चुका है, जो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स नजर आते हैं। और आज भी स्टॉक ने अगर देखें two ninety two point ninety rupees के अराउंड तक की क्लोजिंग दी। छः रुपये साठ पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में हमें एक बढ़त नज़र आ जाती है, तो कुछ अपसाइड डाउन मोमेंटम भी हमें नजर आया। लेवल्स की बात करते हैं तो बी एल में कल भी जो लेवल हम कल जो लेवल हमने डिस्कस किए थे वो काफ़ी अच्छे से काम कर रहे हैं। जो लेवल्स के बारे में हमने डिस्कशन किया था, ब्रेकआउट के बारे में हमने डिस्कशन किया था, बिल्कुल एग्जैक्टली स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है और आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक ऊपर की ओर जाने के लिए पूरी तरीके से रेडी है। तो बिल्कुल आप देख सकते हो डाउन साइड की ओर से सपोर्ट, ऊपर से रेजिस्टेंस है और इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते ही स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट के बाद हमें उम्मीद है कि स्टॉक में जो बड़ी ग्रोथ है देखने को मिल सकती है, अच्छे रिटर्न्स जो है देखने को हमें मिल सकते हैं। तो इस पॉइंट को नोट डाउन करके रख लो, काफ़ी बड़ी रैली जो है देखने को हमें मिल सकती है। और अभी अगर बात करें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी तो बिल्कुल स्टॉक में प्रॉपर लेवल काम कर रहा है, काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट जो है मिल रहा है। कल भी मैंने डिस्कशन किया था कि स्टॉक में या तो यहाँ से सस्टेन करके फॉल बता सकता है, बट अगर वही ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक ऊपर जाएगा। तो जो रेंज हमने बताई थी 290 के अबव जाना चाहिए और एग्जैक्टली 290 के अबव स्टॉक जा चुका है और 290 के अराउंड सस्टेन भी कर रहा है और अभी इस शेयर में एक बड़ी ग्रोथ जो है देखने को हमें मिल सकती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की जिसका नाम है BDL। Bharat dynamic limited की बात करेंगे। एक हज़ार एक सौ तिरतालीस के अराउंड क्लोजिंग दी, उन्नीस रुपये के अराउंड तक के फॉल हैं। आज कुछ ऐसे शेयर्स भी रहे हैं जिनमें हमें फॉल देखने को मिली। डिफेंस स्टॉक्स की मैं बात कर रहा हूँ और वही अगर देखें BDL भी उनमें से एक है। तो BDL के लेवल किस तरीके से काम कर रहे हैं, BDL में आपको किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो ये चीज़ें भी हम देख लेते हैं। तो आ जाते हैं भारत डायनेमिक के ऊपर और भारत डायनेमिक में आज काफ़ी हद तक एक बड़ा फॉल देखने को हमें मिला और ये शेयर कंटिन्यूसली गिरावट बता रहा है। पिछले आ, कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि ये पर्टिकुलर रेंज है, एक रेजिस्टेंस जो है फेस इसने किया और गिरावट यहाँ से हमें देखने को मिल रही है। बिल्कुल ऊपर से जो रेंज मैंने डिस्कस की थी 1180 के अराउंड का ये जो लेवल है, इस रेंज से ही स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस इसने फेस किया और गिरावट बता रहा है। जब तक ये ब्रेकआउट नहीं देता 1180 का जो लेवल है अपसाइड की ओर ब्रेक नहीं करता, तब तक आप इसको इसमें पॉजिटिव नहीं रहना है। बाकी स्टॉक में जो है गिरावट कंटिन्यू हो सकती है क्योंकि बड़े लेवल पर अगर देखें तो स्टॉक में बड़े लेवल पे एक बड़ी गिरावट हमने देखी है, बड़े फॉल हमने देखे हैं और शेयर जो है अब डाउन साइड की ओर आने की कोशिश कर रहा है। एक हज़ार पचास, एक हज़ार के अराउंड तक का जो लेवल है, इस लेवल पे स्टॉक जो है सस्टेन करेगा, फिर एक अच्छी रैली स्टॉक में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो वेट करेंगे आगे इसमें क्या होता है। बात करें अगर BEML की तो BEML में भी अगर देखें यही अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को मिलते हैं। तीन हज़ार आठ सौ इकतीस रुपये के लेवल पर स्टॉक ने सस्टेन किया है और इसके लेवल्स क्या हैं, तो लेवल्स के ऊपर भी हम एक नज़र डाल देंगे।
तो BEML को हम सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में आज भी गिरावट रही और डाउन साइड की ओर से अगर देखा जाए तो स्टॉक एक का सपोर्ट शो तो कर रहा है, बट एक काफ़ी हद तक क्रूशियल लेवल के अराउंड है। सपोर्ट शेयर ने ले लिया बट ऊपर से हमें एक ब्रेकआउट भी चाहिए, तभी आप स्टॉक में जो है पॉजिटिव रह सकते हो, वरना स्टॉक में अगर डाउन साइड की ओर 3600 का लेवल ब्रेक हुआ फॉल कंटिन्यू हो सकता है। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर ली है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस करना। साथ ही telegram चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.